नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको आपके मोबाइल के कैमरे से रिलेटेड एक जानकारी दूंगा। दोस्तों सभी चाहते हैं कि उनके फ़ोन के अंदर अच्छे से अच्छा कैमरा हो, यानी कि DSLR का जो ज़माना है वो चाहते हैं कि उनके फ़ोन के अंदर भी DSLR कैमरा हो। लेकिन आप में से बहुत से लोग ये नहीं जानते कि आपके फ़ोन के अंदर भी DSLR के इफ़ेक्ट होते हैं, यानी कि आपको महंगा फ़ोन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप DSLR फ़ोन कैमरे के लिए आप महंगे महंगे फ़ोन लेते हैं, लेकिन आपके जो नॉर्मल सा फ़ोन है उसके अंदर भी DSLR को आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि DSLR के जो इफेक्ट होते हैं उनको आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि DSLR होता क्या है। DSLR कैमरे का मेन फीचर क्या होता है, वो बैकग्राउंड को ब्लर कर देता है ताकि जो मेन फोकस है उसको क्लियर किया जा सके। बस DSLR का जो खास मकसद होता है यही है, और साथ ही साथ उसकी क्लियरिटी को बढ़ा देता है, क्योंकि बैकग्राउंड जब ब्लर हो जाता है तो जो मेन फोकस होता है वो थोड़ा एक्टिव हो जाता है, यानी कि उसको वो क्लियरली शो करता है। तो यही एक DSLR का मेन पर्पज़ होता है। और सभी फ़ोन के अंदर ये फीचर्स होता है कि वो अपने फ़ोन के कैमरे को DSLR की तरह यूज़ कर सकें, लेकिन उसके लिए थोड़ा उनको सपोर्टिव एप्लीकेशंस की ज़रूरत होती है। तो बस आज की इस वीडियो में आपको यही जानकारी दूंगा कि आप महंगे महंगे फ़ोन्स के लिए मत जाइए DSLR कैमरा लेने के लिए, तो आपके जो सिंपल सा फ़ोन है उसके अंदर भी आप DSLR के इफेक्ट ले पाएंगे, और वो कैसे वो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन है वो आपको इंस्टॉल करनी है, और इसके बारे में बहुत से लोग जानते हैं और कई लोग इसे यूज़ भी कर रहे हैं। तो उस एप्लीकेशन का नाम है बी सिक्स वन टू। तो दोस्तों मैंने अपने फ़ोन के अंदर बी सिक्स वन टू जो एप्लीकेशन उसको ओपन कर लिया है ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि नॉर्मल से फ़ोन के अंदर DSLR के इफेक्ट कैसे आपको मिलेंगे। तो दोस्तों जब भी आप एप्लीकेशन ये ओपन कर लेंगे तो इस तरह से कैमरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शन यहाँ पर मिलते हैं, एक तो ब्यूटी का और एक फ़िल्टर्स का। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके अपने हिसाब से जो भी आपका मूड हो, जैसे भी आप इफेक्ट चाहते हो स्क्रीन पर, उस तरह के आप सेट यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन आपको इसमें मदद करेंगे। देखिए आप जो भी आपका मूड हो, जैसे भी आप फ़ोटो चाहते हैं, जिस भी हिसाब का आपको कॉन्ट्रास्ट या थीम चाहिए वो आप सेट यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन जो इसका मेन फीचर है जो आपके फ़ोन को DSLR का इफेक्ट देता है, जैसे कि मैंने आपको DSLR का मेन फीचर शुरू में बताया है कि उसका काम होता है फ़ोटो को क्लियर करके बैकग्राउंड को ब्लर कर देना। तो वो आप कैसे करेंगे, देखिए आपको सिंपली यहाँ से फ़ोटो क्लिक करनी है। जब आप फ़ोटो खींच लेंगे देखिए तो इस तरह का एक यहाँ पर पोर्ट्रेट इफेक्ट का एक ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ लाइनें नज़र आ रही हैं, यहीं पर आपको एडजस्ट करना है। अभी देखिए ये अपने आप एडजस्ट होने के बाद फिर आपको ये बताया जाएगा, तो आप इसको स्लाइड कीजिए। देखिए और आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि आपको पीछे ब्लर होता हुआ नज़र आ रहा है और क्लियर होता हुआ नज़र आ रहा है। तो आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिए, आपको कितना बैकग्राउंड ब्लर चाहिए। जितना आप बैकग्राउंड को ब्लर करेंगे उतना ही जो मेन आपकी फ़ोटो होगी वो क्लियर हो जाएगी। तो यही जो मेन फीचर होता है वो DSLR कैमरे का भी होता है और वो आपको क्लियर इमेज देता है। तो आप किसी भी फ़ोन से इस एप्लीकेशन को यूज़ करके सिंपली तरीके से DSLR का इफेक्ट ले पाएंगे। और उसके बाद नीचे जो डन का ऑप्शन है आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इस निशान के ऊपर क्लिक करके ये फ़ोटो अपनी सेव कर लेनी है। तो देखिए कितना अच्छा इफेक्ट आएगा। अगर आपके पास नॉर्मल सा भी फ़ोन है तो भी आप उसमें DSLR का फीचर्स यूज़ कर पाएंगे, यानी कि DSLR कैमरा के जो फीचर होते हैं वो आप अपने फ़ोन में ले पाएंगे और आपको कोई महंगा फ़ोन खरीदने की ज़रूरत नहीं है DSLR कैमरे के चक्कर में। तो दोस्तों इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई थी कि आप अपने सस्ते से फ़ोन के अंदर या किसी भी फ़ोन के अंदर DSLR कैमरा का इफेक्ट ले सकते हैं। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप इसे वहां से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।